Chandigarh मेयर के आज चुनाव होने थे जो कि टल गए हैं। आपको बताएं कि सुबह 11 बजे यहां पर वोटिंग होनी थी मेयर के लिए, फिर सीनियर डिप्टी मेयर और डिप्टी मेयर के लिए यहां पर चुनाव होने थे जो कि आज नहीं हो पाए हैं। मेरे पीछे की आप तस्वीरें देख सकते हैं, हम लोग फिलहाल यहां पर मौजूद हैं। ये है म्यूनसिपल कॉरपोरेशन का ऑफिस, जहां पर आप देख सकते हैं कि पुलिस का सख्त पहरा तो यहां पर मौजूद है, बैरिकेड यहां पर मौजूद है, पर यहां पर आज वोटिंग नहीं हो पाई है क्योंकि जो इलेक्शन थे वो टल गए हैं। इसके लिए चुनाव अधिकारी अनिल मसीह के बीमार होने की बात कही गई है। इस बारे में पार्षदों को व्हाट्सएप के जरिए मैसेज भेजे गए थे, जिसके बाद आम आदमी पार्टी और कांग्रेस पार्षदों ने हंगामा कर दिया। ये देखकर कांग्रेस और आपके समर्थक भी नारेबाजी करने लगे। इसको लेकर के पुलिस के साथ धक्का मुक्की भी हुई है, जिसके बाद कांग्रेस के 50 से अधिक कार्यकर्ताओं को हिरासत में लिया गया है। आपको बताएं कि इस मौके पर पूर्व केंद्रीय मंत्री पवन बंसल और आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद राघव चड्ढा भी यहां पर मौजूद थे और पुलिस ने उन्हें बाहर ही रोक लिया। दोनों नेताओं ने कहा कि वो इसको लेकर के हाई कोर्ट जाएंगे। और आपको ये बता दें कि फिलहाल ये जो चुनाव है वो आज टाल दिया गया है। वहीं भारतीय जनता पार्टी के जो पार्षद हैं वो कह रहे हैं कि पंजाब के सरकारी अफसर जो हैं वो इस चुनाव में थे और हमें शक है कि पंजाब सरकार के इशारे पर जो चुनाव हैं वो टाले गए हैं। लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए पुलिस ने आसपास का 200 मीटर का एरिया जो था पूरा खाली रखा था। और आपको ये बता दें कि आज जो है यहाँ पर जो चुनाव होने थे वो बड़े दिलचस्प होने वाले थे। ये चुनाव इसलिए दिलचस्प होने थे क्योंकि एक तरफ जहां भारतीय जनता पार्टी थी, दूसरी तरफ वहां पर आम आदमी पार्टी या कांग्रेस नहीं बल्कि गठबंधन का इंडिया गठबंधन था, जिसमें आम आदमी पार्टी और कांग्रेस दोनों नेता मौजूद थे। समय समय पर ये लोग आए भी, बयानबाजी भी हुई, धक्का मुक्की भी हुई, पर फिलहाल जो अब का सिनेरियो है वो यही है कि ये चुनाव फिलहाल टल गया है। कब होगा ये अभी तक जानकारी सामने नहीं आई है। आम आदमी पार्टी इंडिया गठबंधन का कहना है कि वो हाई कोर्ट जाएंगे और इसके बारे में आगे की क्या जानकारी रहेगी वो भी देखने वाली होगी। फिलहाल सूत्रों के हवाले से खबर है कि पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान के रिहाइश पर इंडिया गठबंधन के जो एमसीज हैं उनकी मीटिंग चल रही है। तमाम नेता भी वहां पर मौजूद हैं। आपको ये बता दें कि 36 वोट थे टोटल इस आज वोटिंग प्रक्रिया में, जिसमें एक एमपी का होता है, इनमें से 14 भारतीय जनता पार्टी के थे, एक अकाली दल का था और 7 कांग्रेस के थे और 13 आम आदमी पार्टी के थे, जिसमें आम आदमी पार्टी और कांग्रेस गठबंधन में थी। फिलहाल आज का चुनाव टल गया है, अगली तारीख अभी तक सामने नहीं आई है। वीडियो जर्नलिस्ट सूरज के साथ Khabrain Abhi Tak के लिए Chandigarh से हरसिमरत।